हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ मैं आपका अपने यूट्यूब चैनल Everythinghomemade पे। मैं हूँ श्वेता और आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ Lotus radiant bridal glow facial kit, जो कि रोज़ गोल्ड इसका वेरिएंट है। और इसकी प्राइस की अगर बात की जाए तो इसकी प्राइस है दो सौ छियानवे रुपये। और ये क्या ब्राइडल के ऊपर कैसा वर्क करती है, ये सारी चीज़ें मैं बताऊंगी आपको। आपकी स्किन को गोरा करती है या फिर नहीं, फेयरनेस आपकी स्किन पे आता है या फिर नहीं, क्योंकि हम ब्राइड जब बनने वाले होते हैं तो आपको हमको स्किन पे ब्राइट वाइटनेस चाहिए होती है, फेयरनेस चाहिए होती है और ग्लो ग्लोइंग स्किन चाहिए होती है हम लोगों को, इसलिए हम लोग facial kit यूज़ करते हैं। तो अगर ये ब्राइडल के लिए बनी है तो ये सच में ब्राइड्स पे कैसा वर्क करती है, ये सारी चीज़ें मैं बताऊँगी। और मैं खुद पे ये facial kit घर पे बैठ करके खुद के द्वारा इस facial kit को अपने फेस पे यूज़ करूँगी और उसके बाद बताऊँगी कि कैसे facial kit आप घर पे यूज़ कर सकते हो, क्योंकि अगर आप ब्राइड बनने वाले हो तो आपको एक साल से ही अपने लिए facial kit यूज़ करना चाहिए। तो आप हमेशा तो पार्लर जा नहीं सकते हो क्योंकि और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो ख़रीदनी रहती हैं, तो इस वजह से आप घर पे ही बैठे आराम से उस facial kit से रिज़ल्ट पा सकते हो। ये सारी चीज़ें मैं वीडियो में अपने खुद से ही करके बताऊंगी आपको, और उसके बाद मैं ये भी बताऊंगी कि ये कैसा वर्क किया मेरे ऊपर और आपको ये परचेज़ करना चाहिए या फिर नहीं as a fairness facial kit, क्योंकि ये ब्राइडल्स के लिए है तो हम और कोई रिस्क नहीं ले सकते हैं। हमें फेयरनेस चाहिए होती है तो वो मिलती है या फिर नहीं इतने प्राइस में इस facial kit में। सो, चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। मैं अनबॉक्सिंग आप लोगों को इस वीडियो के दौरान ही दिखा चुकी हूँ कि उस बॉक्स में से आपको फाइव स्टेप्स की फाइव स्टेप्स स्टेप्स रिसीव होते हैं। अदर facial kits में छः स्टेप होते हैं, बट इसमें पाँच ही है, जिसमें से चार क्रीम फार्मूला में फार्मूला में आता है और पांचवा जो है वो पाउडर फार्मूला में आता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और facial kit के बारे में जानकारी जान लेते हैं। सबसे पहले अगर मैं बॉक्स दिखा रही हूँ क्योंकि आ, ये है Lotus radiant bridal glow rose gold facial kit herbals, इसमें इसका हर्बल्स का यूज़ किया गया है। Skin illuminating and revitalising facial इसमें लिखा हुआ है। फर्स्ट स्टेप में ट्राई कर रही हूँ, यूज़ करने जा रही हूँ। फर्स्ट स्टेप में आपको मिल जाता है जो कि है क्लिनजिंग जेल, और इसको इस्तेमाल कैसे करना है इसका टेक्सचर आप देख सकते हो, जेल फार्मूला में है, ट्रांसपेरेंट इसकी कंसिस्टेंसी है। और इसको अप्लाई करना है कि आपको अपने फेस पे इसको लगाना है, यानी कि आपको facial kit करने से पहले तो फेस वॉश करना है, आपको ये तो पता ही होगा। उसके बाद आपको इसको फेस पे लगाना है और जेंटली मसाज करना है अपनी स्किन पे चार मिनट के लिए, चार से पाँच मिनट के लिए। यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया है कि ये कितने मिनट तक करना है, बट मैं आपको रिकमेंड करूँगी चार से पाँच मिनट अपनी स्किन पे आराम से हल्के हाथों से मसाज करिए। और उसके बाद जब देखिए मैं मसाज कर रही हूँ, और जब मसाज कर लीजिए और पाँच मिनट कंप्लीट हो जाए, आप किसी फ़ोन में टाइमर लगा लीजिए या फिर चार मिनट जब कंप्लीट हो जाए, फिर आपको एक मॉइस्ट कॉटन से पोंछ लेना है अपने फेस को आ, कपड़ा गीला करके, या फिर आप चाहो तो धुल सकते हो, बट मैं तो आपको बताऊंगी कि facial kit करते जब आप यूज़ कर रहे हो घर पे, खुद से facial कर रहे हो, तो आप एक बर्तन में पानी ले लीजिए और एक टॉवेल ले लीजिए, हैंड टॉवेल, और उसको गीला करके और निचोड़ लिया करिए और उसी से पोंछ करके साफ़ किया करिए अपने फेस को। ये ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि बार बार फेस वॉश करना जा जा के ये संभव नहीं होता है। तो यहाँ पे वो जेल जो है वो थोड़ा सूखने लगा था, तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड करके और इसे फिर से मसाज कर रही हूँ फेस पे, क्योंकि ये जेल फार्मूला में है और बहुत ही कम क्वांटिटी मिलती है इस ट्यूब के अंदर। आ, मतलब कि अदर ट्यूब्स के मुकाबले ट्यूब आ, बहुत ज़्यादा ट्यूब्स में रहती है, जैसे कि आप नेक पे भी कर सकते हो उससे, बट लोटस इस वाले वेरिएंट में इतना कम ट्यूब में क्रीम दिया है कि आप नेक पे भी पूरा नहीं कर सकते हो, हाफ नेक तक ही जाएगा। तो यहाँ पे मैंने कर लिया और अभी आप देख सकते हो कि ये क्लिनज हो चुका है मेरा फेस क्लिनजिंग जेल के द्वारा। सेकेंड स्टेप जो है वो है माइक्रो पॉलिशर, और ये सेकेंड स्टेप है इसका। इसमें आपको अपने फेस पे फेस को हल्का गीला करके और उस पर ये क्या है, माइक्रो पॉलिशर स्क्रब है, और इसका यूज़ आपको पता ही होगा कि स्क्रब कैसे यूज़ करना है, बट मैं फिर भी एक बारी बता देती हूँ। आप टेक्सचर देख सकते हो, कंसिस्टेंसी देख सकते हो क्रीम की, बहुत ही थिक है और बहुत ही अच्छा लगा था मुझे स्क्रब का टेक्सचर और थिकनेस। तो अपने पूरे फेस पे इसको मिला लेना है और उसके बाद आपको अपने फेस पे, यहाँ पे ये भी नहीं मेंशन किया हुआ था सेकंड स्टेप में भी कि इसको कितने मिनट तक करना है, लेकिन मैं आपको बता देती हूँ तीन से चार मिनट स्क्रब करना चाहिए आपको अपने फेस पे, उससे ज़्यादा नहीं करना चाहिए। चार मिनट एकदम इनफ होता है, लेकिन आप चाहें तो तीन मिनट भी कर सकते हैं। तो तीन मिनट के लिए हम अपने इसे पूरे फेस पे स्क्रब करेंगे, सारे उन एरियाज़ पे जहाँ पे हमें लगता है कि हमें ब्लैक हेड्स या वाइट हेड्स होते हैं, तो उन सारे एरियाज़ पे हम स्क्रबिंग करेंगे। अगेन मैं फिर से ये चीज़ मेंशन करूँगी कि लोटस को ट्यूब के अंदर ज़्यादा थोड़ी क्रीम देनी चाहिए थी, बहुत ही कम क्वांटिटी आती है क्रीम्स की। ट्यूब बड़े-बड़े हैं बट क्रीम्स की क्वांटिटी बहुत कम है। और अगर इसके फ्रेगरेंस की बात की जाए तो जॉनसन्स बेबी पाउडर जो आता था बच्चों का, वैसा ही आप जब इसके पैकेजिंग को खोलते हो तो ऐसी स्मेल आती है, ऐसे ही फ्रेगरेंस है इस facial kit का, जो कि मुझे अच्छा नहीं लगा। मुझे जॉनसन्स बेबी के पाउडर का स्मेल अच्छा नहीं लगता था, तो मुझे ज़ाहिर सी बात है इसका भी फ्रेगरेंस अच्छा नहीं लगा। अब मैं इन पॉइंट्स पे ज़्यादा प्रेशर दे करके facial करूँगी क्योंकि मेरी ड्राई स्किन है, तो मैं नोज़ के साइड में ज़्यादा थोड़ा वर्क करूँगी। अभी आपने देखा कि दबा करके मैंने किया, और जहाँ पे भी आपको स्वेटिंग होती है वहाँ पर थोड़ा करिए, तो इससे क्या होता है वो छिद्र जो है वो बंद हो जाते हैं, रोम छिद्र, ओपन पोर्स। तो आपको पूरे फेस पे जेंटली मसाज करना है, स्क्रबिंग करनी है पूरे फेस पे आपको, स्पेशली अपने नोज़ अराउंड यहाँ पे बहुत ज़्यादा वाइट हेड या ब्लैक हेड की समस्या देखने को मिल जाती है आपको। अभी आप देख सकते हो। ये स्क्रब की अगर बात की जाए तो इसका स्क्रब अच्छा वर्क किया था मेरी स्किन पे, मुझे अच्छा लगा था इसका वर्क। अभी मेरा तीन से चार मिनट पूरा हो चुका है, मैंने चार मिनट मसाज किया अपनी स्किन पे और अभी आप स्क्रबिंग के बाद मेरी स्किन देख सकते हो। मैंने एकदम जूम कर कर के फेस को दिखाया है, मेरे फेस से अच्छा नहीं लग रहा था जूम करने पर, बट फिर भी मैं स्क्रीन के पास आकर के, कैमरे के पास आकर के आप लोगों को दिखाई हूँ ताकि आपको क्लियरली स्किन दिख सके। थर्ड स्टेप हम करने जा रहे हैं जो कि है deep cell activating serum with twenty four K gold इसमें है। तो इसमें क्या था कि ये एक लिक्विड टाइप का था, बहुत ही ज़्यादा थिन नहीं था, बहुत ज़्यादा थिक नहीं था। अभी आप देख सकते हो कि जेल फार्मूला में था, ये बबल्स आ जाते हैं इसके अंदर, तो रुकिए बबल्स बंद करके मैं दिखा देती हूँ। हाँ, एकदम जेल फार्मूला में ऐसा ही क्रीम है और इसको आपको अपनी स्किन पे दो से तीन मिनट के लिए मसाज करना है और फाइव सेवन ड्रॉप्स इसके लेने थे, ऐसा इस पर मेंशन किया हुआ है कि फाइव सेवन ड्रॉप्स लीजिए और फिर अपने फेस पे दो से तीन मिनट के लिए मसाज करिए। बट मैंने पाँच मिनट तक मसाज किया था क्योंकि ये एक जेल है और हाइड्रेटिंग जेल है जो कि हमारी स्किन के लिए अच्छा वर्क करता है। तो मैं फाइव मिनट्स तक मसाज की थी और इससे कुछ प्रॉब्लम नहीं भी नहीं होगा क्योंकि इसके अंदर एकदम पतली कंसिस्टेंसी में जेल है, तो ये हमारी स्किन के लिए तो और अच्छा ही है। तो मैंने इसे एब्जॉर्ब कराया था, आपको भी अपनी स्किन पे इसे एब्जॉर्ब कराना है, ना कि मिनट्स पूरे करने हैं। जब तक ये एब्जॉर्ब नहीं हो जाए तब तक आपको करना है इसके अंदर मसाज और बहुत ही अच्छे तरीके से मसाज करना है। और ये facial kit की एक चीज़ मुझे थोड़ी अच्छी लगी, बहुत ही कम समय में ये facial kit पूरा हो जाता है, यानी कि आपको थर्टी मिनट्स चाहिए और आपका facial kit रेडी है, आपने कर लिया facial kit, तो ज़्यादा समय नहीं लेता है। और इसकी जो थर्ड स्टेप है, इससे आपको अपने पूरे स्किन पे एब्जॉर्ब कराना है एकदम, मतलब कि वो स्किन में घुल जाए। तो अभी आप देख सकते हो स्किन में एब्जॉर्ब करा लिया है मैंने और अब हम लोग फोर्थ स्टेप पे वर्क करेंगे। फोर्थ स्टेप जो है वो है इल्यूमिनेटिंग फेशियल क्रीम और इसको क्या करना है, आपको लेना है इस क्रीम को और फेस एंड नेक पे अप्लाई करना है दस से पंद्रह मिनट के लिए। मैंने पंद्रह मिनट तक किया था और वो जो पिछला वाला थर्ड स्टेप का क्रीम था उसको पोंछना नहीं है, उसी के ऊपर जब वो एब्जॉर्ब हो जाए उसके बाद फोर्थ स्टेप लेना है। और इससे ले करके पूरे फेस पे मसाज करना है। ये क्रीम कंसिस्टेंसी में था, वाइट कलर की इसकी टेक्सचर थी और क्रीम कंसिस्टेंसी में था और पूरे फेस पे एकदम क्रीमी बटरी इस इफ़ेक्ट देता है, मतलब कि एकदम स्किन पे ना ये फिसलता है और थोड़ा थिक भी था। तो थोड़ी सी क्रीम में ही बहुत ज़्यादा ये वर्क कर देता है, बट पूरा ट्यूब आपको लगाना ज़रूरी है और पूरे फेस पे आपको 10 से 15 मिनट के लिए मसाज करना है, पूरे स्किन पे इसको एब्जॉर्ब करा देना है। 10 से 15 मिनट में वो एब्जॉर्ब तो हो ही जाएगा। मैंने 15 मिनट के लिए इसे अपनी स्किन पे मसाज किया था क्योंकि मुझे 10 मिनट क्यों, जब मैं खुद से ही कर रही हूँ तो मैं 15 मिनट करूँगी ताकि और बढ़िया बेटर रिजल्ट मिले, तो इसलिए तो मैंने 15 मिनट किया है। और पूरे फेस पे आपको मसाज करना है जैसे मैं कर रही हूँ। घर पे आप आराम से कर सकते हो। वीडियो थोड़ी फास्ट की हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा लेंदी ना हो, तो आप ये मत समझिएगा कि मैं बहुत फास्टली फास्टली की हूँ, नॉर्मली आराम से की हूँ। वीडियो फास्ट मुझे करना पड़ा है क्योंकि वीडियो बहुत बड़ी हो जाती फिर। अभी बहुत मैंने यहाँ पे कट और वो सारी चीज़ें की हैं, फिर भी वीडियो थोड़ी लंबी हो गई है, मतलब कि तेरह चौदह मिनट की है, तो आप समझ सकते हैं कितना समय लगता है। और स्पेशली मैं आप ही लोगों के लिए इसको लेकर के आई क्योंकि मुझे एक ब्राइडल Facial kit अच्छी सी हमेशा खोज करके लाने की चैनल पे ये चाह रहती है ताकि हम ब्राइडल्स, हम भी पिछले साल ब्राइड बनने वाले थे और हम बहुत परेशान थे कि कौन सा Facial kit लें, क्या करें, ये वो। तो मुझे तो पता चल जाता था क्योंकि मैं एक youtuber हूँ, बट आपको अगर कोई गाइड करने वाला नहीं है, आपको नहीं पता चलता है कि कौन सा Facial kit ज़्यादा बढ़िया रहेगा फेयरनेस के लिए। तो इसलिए आ, मैं आप लोगों के साथ हमेशा चाहती हूँ कि आप लोगों को अच्छी चीज़ें मैं बताऊँ। आप रिज़ल्ट देख सकते हो, इस चौथा वाला स्टेप पूरा हो चुका है पंद्रह मिनट वाला, और उसके बाद आपको स्किन को पोंछ लेना है कपड़े से, कपड़ा गीला करके और पोंछ लेना है अपनी स्किन को, क्रीम को पोंछ के हटा देना है, साफ़ कर लेना है। तो अभी आप स्किन देख सकते हो, चौथे स्टेप के बाद आपकी स्किन कैसी लगती है। तो चलिए अब पाँचवें स्टेप पे बढ़ते हैं और पाँचवा स्टेप जो है वो है L G I peel off mask, और ये एक पाउडर फॉर्म में आता है जो कि आपको पैकेट में मिल जाता है और पूरे पैकेट में भर के पाउडर मिलता है। तो आपको ऐसा लगेगा कि ये पाउडर बहुत ही ज़्यादा है, बट नहीं, ये एकदम इनफ है आपके पूरे फेस के लिए। इवन अगर नेक की बात की जाए तो नेक पे इस फेस पैक नहीं अटता है, अप्लाई नहीं कर पाते हो तो कम ही दिया है इन लोगों ने पाउडर उसके हिसाब से, तो अगर नेक पे देखा जाए तो, बट फेस पे एकदम आराम से अट जाता है सारा का सारा पाउडर। और इस पाउडर को क्रीम पेस्ट बनाने के लिए आपको रोज़ वाटर की सहारा लेना पड़ता है। आप चाहो तो नॉर्मल वाटर के साथ भी इसको मिला सकते हो। इसमें तो वाटर ही लिखा हुआ है, बट हमने रोज़ वाटर इसमें मिक्स किया है ताकि और अच्छा वर्क करे ये। तो आपको ये वाला वर्क ना बहुत जल्दी जल्दी करना है, रोज़ वाटर बहुत ही जल्दी जल्दी यूज़ करना है और अच्छे से पेस्ट बनाना है, मतलब कि बहुत ज़्यादा थिन ना बने, ठीक, जो कि आपके फेस पे आराम से लग जाए, ऐसा आपको इसको पेस्ट को बनाना है, रेडी करना है।
तो और, और जल्दी करना है क्योंकि ये फेस पैक की कमी ये थी कि ये फेस पैक ना जल्दी से जल्दी तैयार करके आपको अपने पूरे फेस पे लगा लेना है, नहीं तो ये फेस पैक ना इसमें ना गांठें बन जाएँगी और उसके बाद फिर ये आपके फेस पे अप्लाई नहीं हो पाएगा। और मेरे साथ ऐसा ही हुआ था क्योंकि मैं इसे अप्लाई कर नहीं सकती थी। इस फेस पैक को आपको अपने आइज़ पे भी अप्लाई करना है, पूरे के पूरे आइज़ पे। तो उससे अगर आपके आँखों के नीचे डार्क सर्कल की समस्या है तो सारी चीज़ें आपकी ख़त्म हो जाएँगी। तो पूरा फेस पैक जो है पूरे फेस पे अप्लाई कर लेना है। तो इस वजह से मुझे दूसरे किसी का सहारा लेना पड़ा और उनको नहीं आता था, यानी कि मेरे हस्बैंड को नहीं आ रहा था लगाने। तो इसलिए क्या हुआ कि ज़्यादा टाइम लग गया, हमें कैमरा सेट करना पड़ा और इन्हीं सब चीज़ों के बीच में बहुत ज़्यादा टाइम लग गया। मतलब कि पाँच छः मिनट लग गए और उतने देर में इसमें लंग्स पड़ गए फेस पैक के अंदर और फिर ये आराम से अप्लाई नहीं हो पा रहा था, जबकि ये एकदम पेंट के जैसे अप्लाई हो जाता, बट इसमें लंग्स पड़ने के कारण गांठें हो गई और ब्रश के बजाय हमें हाथ से ही इसे अप्लाई करना पड़ा। तो मैं आपको यहाँ पे रिकमेंड करूँगी कि आप जितना कम से कम समय में हो सके आप इसे अप्लाई करें। मेरे साथ इसलिए ऐसा हुआ क्योंकि हम आप लोगों के साथ वीडियो शेयर कर रहे थे और हमें कैमरा सेट करना पड़ा, तब जाके हमने फेस पैक अप्लाई किया। बट आपको तो कैमरा सेट करना रहेगा नहीं, तो आप फटाफट इसे अप्लाई कर लें मिक्स करने के बाद, क्योंकि इसमें लंग्स पड़ जाते हैं। अभी फेस वॉश करने के बाद का आप रिज़ल्ट देख सकते हो क्या है मेरे फेस का रिज़ल्ट। मुझे कुछ बहुत ही ज़्यादा बेटर नहीं लगा, मुझे ठीक ठाक लगा ये facial kit. और अगर ब्राइडल्स की बात की जाए कि as a fairness facial kit अगर आप लेती हैं ग्लोइंग स्किन के लिए, फेयरनेस स्किन के लिए, तो मैं तो आपको रिकमेंड नहीं करूँगी क्योंकि इसकी प्राइस भी तीन सौ रुपये और इससे कम ही प्राइस में बहुत ही अच्छे अच्छे facial किट्स आ जाते हैं। इवन मैं तो चैनल पे आपको एक नया facial kit का रिव्यू लेके आने वाली हूँ जो कि बहुत ही अच्छा है ब्राइडल्स के लिए। तो उसके लिए आपको आप मेरे चैनल को Subscribe कर लीजिए और उस facial kit का वीडियो ज़रूर देखिएगा क्योंकि वो इतना अच्छा वर्क करता है आपकी स्किन पे कि मतलब मैं क्या बताऊँ। तो ब्राइडल्स के लिए मुझे उतना अच्छा नहीं लगा इसका रिजल्ट। ये था मेरा आज का वीडियो, अच्छा लगा हो तो चैनल को Subscribe करें।